आज की इस वीडियो में स्टूडेंट्स हम करेंगे class 9 Physics के यूनिट नंबर 1 की तमाम एक्टिविटीज़, और ये टॉपिक हमारा रिलेट करता है 9 क्लास की फ़िज़िक्स से Federal Board की। तो आइए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो एक्टिविटी नंबर 1 हमारे पास है read the following vernier caliper measurement and answer the following question. हमसे कहा है कि हमें रीड करना है वर्नियर कैलिपर की मेजरमेंट को, जो कि आपको यहाँ पर डायग्राम में दिखाई गई है, और आंसर देने हैं फॉलोइंग क्वेश्चंस के। टोटल 4 क्वेश्चंस हैं। तो क्वेश्चन नंबर 1 हमारे पास है if the main scale is in millimetre what is the least count. इसका मतलब ये है कि अगर हम मेन स्केल लें वर्नियर कैलिपर का मिलीमीटर में तो लीस्ट काउंट क्या होगा वर्नियर कैलिपर का। वर्नियर कैलिपर का ये हमारा मेन स्केल है और ये हमारा वर्नियर स्केल है। तो यहाँ पर जैसा कि लिखा हुआ है मिलीमीटर, तो अगर मैं आपसे पूछूं कि वर्नियर कैलिपर के अंदर जो मेन स्केल होता है उसमें जो लीस्ट काउंट होता है वो क्या होता है, वो होता है 0.1 मिलीमीटर। क्यों 0.1 मिलीमीटर होता है? क्योंकि लीस्ट काउंट का फार्मूला होता है smallest division on main scale divide by total number of the division on the vernier scale. तो अगर मैं आपसे कहूँ कि सबसे छोटी जो डिवीज़न है, सबसे स्मॉल लाइन यानी स्मॉल मेजरमेंट जो कि मेन स्केल की है वो है 1 मिलीमीटर। ये हमारा 0 मिलीमीटर है और ये है 1 मिलीमीटर। और यहाँ पर जो टोटल नंबर ऑफ़ लाइंस मौजूद हैं किस पर, वर्नियर स्केल पर, वो हैं 10। तो जब आप 1 को 10 से डिवाइड करोगे तो आपके पास लीस्ट काउंट आ जाएगा मिलीमीटर में कितना, 0.1 मिलीमीटर। तो ये हमारे पास आंसर आ गया फर्स्ट पार्ट का कि अगर मेन स्केल हम मिलीमीटर में लेंगे तो लीस्ट काउंट क्या होगा, वो होगा 0.1 मिलीमीटर। कैसे आया, हमने 1 को डिवाइड किया 10 से, क्योंकि 1 हमारी स्मॉलेस्ट रीडिंग है मेन स्केल की यानी 1 मिलीमीटर, और total number of lines vernier scale पर कितनी है, टोटल 10 है। तो 1 को हमने 10 से डिवाइड किया तो हमारे पास आ गया 0.1 मिलीमीटर। सेकंड हमारे पास पार्ट है what is the main scale reading. अब मेन स्केल की रीडिंग हम किस तरह से लेंगे वो देख लेते हैं। तो अब मेन स्केल की रीडिंग को लेने का क्या तरीका है, हमें देखना है कि वर्नियर स्केल की जो फर्स्ट लाइन है वो मेन स्केल की कौन सी लाइन को क्रॉस करके आई है। तो हमारे पास जो मेन स्केल है उसकी इस वाली लाइन को हमारे वर्नियर स्केल की ये लाइन क्रॉस करके आई है। तो ये रीडिंग कितनी होगी, क्योंकि हमने लीस्ट काउंट मिलीमीटर में लिया है, इसका मतलब मेन स्केल रीडिंग भी किस में आएगी, मिलीमीटर में आएगी। तो अगर मैं कहूँ, अगर हम सेंटीमीटर में बात करते हैं, ये हमारा 0 सेंटीमीटर है, ये 1 सेंटीमीटर है और 1 सेंटीमीटर में 10 मिलीमीटर होते हैं। तो अगर हम मिलीमीटर में, अगर मैं आपसे पूछूँ इस 1 की जगह मिलीमीटर में रीडिंग क्या आएगी, सेंटीमीटर में ये हमारे पास है 1 सेंटीमीटर, तो मिलीमीटर में क्या होगा, 10 मिलीमीटर। इसी तरह से जो 2 लिखा हुआ है सेंटीमीटर में है 2 सेंटीमीटर और मिलीमीटर में क्या होगा, 20 मिलीमीटर। इसी तरह ये हमारे पास 3 हो गया 30 मिलीमीटर। तो अगर मैं आपसे कहूँ 2 और 3 का जो मिड पॉइंट है वो है 2.5 सेंटीमीटर में, तो मिलीमीटर में क्या होगा, 25 मिलीमीटर। और 25 मिलीमीटर के बाद यहाँ पर एक और लाइन मौजूद है जो कि वर्नियर स्केल की लाइन इसको क्रॉस करके आई है। इसका मतलब ये वाली जो लाइन है हमारी है मेन स्केल रीडिंग, 25 मिलीमीटर के बाद आएगा 26 मिलीमीटर। तो मेन स्केल रीडिंग हमारे पास हो जाएगी कितनी, 26 मिलीमीटर। फिर से बता देता हूँ कैसे आई है रीडिंग। हमारे पास जो वर्नियर स्केल की फर्स्ट लाइन है वो मेन स्केल की इस वाली लाइन को क्रॉस करके आई है, तो 20 और 30 मिलीमीटर का हाफ हो जाएगा 25 मिलीमीटर, और 25 मिलीमीटर के बाद वाली लाइन हमारी ओरिजिनल मेन स्केल की रीडिंग है जो कि है 26 मिलीमीटर। थर्ड पार्ट हमारे पास है what is the vernier scale reading. तो वर्नियर स्केल रीडिंग क्या होगी देख लेते हैं। तो अब हम निकालेंगे वर्नियर स्केल रीडिंग, तो उसके लिए हम देखेंगे वर्नियर डिवीजन। और वर्नियर डिवीजन को देखने का क्या तरीका होता है, वर्नियर डिवीजन को देखने का ये तरीका होता है कि अब हम वर्नियर स्केल को रीड करेंगे और देखेंगे इसकी कौन सी लाइन मेन स्केल की लाइन के बिल्कुल परपेंडिकुलर है। तो हम काउंटिंग स्टार्ट करते हैं ज़ीरो से, जो इसकी फर्स्ट लाइन है वो ज़ीरो है, उसके बाद वन है। तो ज़ीरो वाली लाइन मेन स्केल की किसी भी लाइन से परपेंडिकुलर यानी 90 का एंगल नहीं बना रही। इसी तरह से ज़ीरो के बाद अगर हम इस वाली सेकंड लाइन की बात करें यानी वन लाइन की बात करें तो ये भी हमारी मेन स्केल की लाइन के साथ परपेंडिकुलर नहीं है। सेकंड लाइन की बात करें यानी ज़ीरो वन टू, ज़ीरो से हमें काउंटिंग स्टार्ट करनी है तो टू वाली लाइन भी वर्नियर स्केल की परपेंडिकुलर नहीं है मेन स्केल की लाइन के। लेकिन अगर हम थ्री वाली लाइन की बात करें, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो कि वर्नियर स्केल की जो तीसरी लाइन है वो मेन स्केल की इस वाली लाइन के बिल्कुल परपेंडिकुलर है। इसका मतलब हमारे पास जो वर्नियर डिवीज़न आएगी वो कितनी आएगी, थ्री आएगी। और क्योंकि हमसे यहाँ पर कहा है वर्नियर स्केल रीडिंग निकालनी है, तो वर्नियर स्केल रीडिंग निकालने का क्या तरीका होता है, जो भी हमारी लाइन परपेंडिकुलर होती है यहाँ पर थ्री है तो उस वर्नियर डिवीजन को हम मल्टीप्लाई कराते हैं लीस्ट काउंट से। लीस्ट काउंट हमने लिया है मिलीमीटर में, तो लिहाजा हमने थ्री को मल्टीप्लाई करा दिया ज़ीरो पॉइंट वन से, तो हमारे पास वर्नियर स्केल रीडिंग आ गई ज़ीरो पॉइंट थ्री मिलीमीटर। और लास्ट में हमसे कहा है कि टोटल रीडिंग बताएं मेजरमेंट की, तो टोटल रीडिंग निकालने का क्या तरीका होता है, मेन स्केल की रीडिंग और वर्नियर स्केल की रीडिंग दोनों को हम ऐड कर देंगे। तो इसलिए मैंने मेन स्केल की रीडिंग जो कि यहाँ पर 26 है और वर्नियर स्केल की रीडिंग जो कि यहाँ पर 0.3 है, इन दोनों को हमने ऐड कर दिया। तो 26 में जब हम 0.3 को ऐड करेंगे तो हमारे पास टोटल रीडिंग आ जाएगी इस मेजरमेंट की बाय यूजिंग वर्नियर कैलिपर कितनी, 26.3 मिलीमीटर। तो ये हमारे पास आंसर आ गए इन चार क्वेश्चंस के। तो ये थी हमारी एक्टिविटी नंबर वन। अब स्टूडेंट्स हम देख लेते हैं activity number two. A screw gauge has a least count of 0.01 millimetre. Read the following screw gauge measurement and answer the following questions. हमसे कहा है कि जो एक हमारे पास स्क्रू गेज है, जैसा कि आपको डायग्राम में दिखाया गया है, इसका लीस्ट काउंट बताया है 0.01 मिलीमीटर, जो कि यहाँ पर लिखा हुआ भी है। हमें इस स्क्रू गेज को रीड करना है कि किसकी मेजरमेंट क्या है और आंसर बताने हैं फॉलोइंग क्वेश्चंस के। तो फिर से यहाँ पर क्वेश्चन नंबर वन है, what is the main scale reading. Main scale reading क्या है। सेकंड क्वेश्चन हमारे पास है सर्कुलर स्केल रीडिंग हमें बतानी है, और थर्ड है हमारे पास कि हमें टोटल रीडिंग बतानी है मेजरमेंट की। तो सबसे पहले स्टूडेंट्स हम देख लेते हैं मेन स्केल रीडिंग।
तो मेन स्केल रीडिंग निकालने का स्टूडेंट तरीका यहाँ पर क्या है, हमें यहाँ पर ये हमारा मेन स्केल है स्क्रू गेज का और ये है सर्कुलर स्केल। तो मेन स्केल रीडिंग निकलती है मेन स्केल से, तो हमें देखना है कि यहाँ पर जो लास्ट लाइन है कौन सी विजिबल है मेन स्केल पर। तो यहाँ पर हमें रीडिंग लेनी है मिलीमीटर के अंदर। तो ये हमारी जो फर्स्ट लाइन है ये है ज़ीरो मिलीमीटर की, ये वन मिलीमीटर की, ये टू मिलीमीटर की, ये थ्री, ये फोर और ये फाइव और ये सिक्स और ये सेवन। तो लास्ट लाइन यहाँ पर जो विजिबल है वो है सेवन की, इसका मतलब हमारे पास मेन स्केल रीडिंग आ जाएगी सेवन मिलीमीटर। और स्क्रू गेज में जो नीचे आपको लाइंस दिखाई दे रही हैं ये एक लाइन होती है ज़ीरो पॉइंट फाइव की। जैसे अगर मैं आपसे कहूँ ज़ीरो और वन, इसके दरमियान की जो लाइन की रीडिंग है वो होगी ज़ीरो पॉइंट फाइव मिलीमीटर। इसी तरह से अगर मैं आपसे कहूँ ये हमारी लाइन फाइव है और ये सिक्स है, तो यहाँ ये वाली जो आपको मिड वाली लाइन दिखाई दे रही है इसकी रीडिंग होगी फाइव पॉइंट फाइव। तो इस तरह से हमारे पास यहाँ पर जो मेन स्केल है इसकी जो लास्ट लाइन हम यहाँ पर विजिबल है वो है सातवीं। इसका मतलब हमारे पास जो मेन स्केल रीडिंग आएगी वो कितनी आएगी, सेवन मिलीमीटर। तो ये हमारे पास मेन स्केल रीडिंग आ गई स्क्रू गेज से इस मेजरमेंट की कितनी, सेवन मिलीमीटर। अब हम देखेंगे सर्कुलर स्केल रीडिंग। तो सर्कुलर स्केल रीडिंग निकालने का क्या तरीका है, हमें देखना है कि सर्कुलर स्केल की कौन सी लाइन इस रेफरेंस लाइन के परपेंडिकुलर है। तो यहाँ से हम देख लेते हैं कि ये कौन सी लाइन है। तो ये हमारे पास लिखा हुआ है ट्वेंटी, ट्वेंटी के बाद आएगा ट्वेंटी वन, फिर आएगा ट्वेंटी टू और फिर आएगा ट्वेंटी थ्री। इसका मतलब जो सर्कुलर स्केल है इसकी ट्वेंटी थ्री लाइन बिल्कुल परपेंडिकुलर है, नाइन्टी का एंगल बना रही है रेफरेंस लाइन के साथ मेन स्केल की, जिसको हम डेटम लाइन भी कहते हैं। तो हमारे पास जो सर्कुलर स्केल रीडिंग आएगी वो कितनी आएगी वो हम निकाल लेते हैं। हमारे पास सर्कुलर डिवीजन आ गई ट्वेंटी थ्री। और सर्कुलर स्केल रीडिंग निकालने का भी यही तरीका है, हम सर्कुलर डिवीजन को मल्टीप्लाई कराएंगे लीस्ट काउंट से। तो सर्कुलर डिवीजन यहाँ पर है ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी थ्री को हम मल्टीप्लाई कराएंगे लीस्ट काउंट से, जो कि यहाँ पर कितना था ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन। तो जब आप ट्वेंटी थ्री को मल्टीप्लाई कराओगे ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन से तो आपके पास वैल्यू आ जाएगी ज़ीरो पॉइंट टू थ्री मिलीमीटर। लास्ट हमारे पास पार्ट है what is the total reading of the measurement. फिर से हम क्या करेंगे, मेन स्केल रीडिंग को और सर्कुलर स्केल रीडिंग को दोनों को ऐड कर देंगे। तो मैंने मेन स्केल रीडिंग जो कि यहाँ पर सेवन है इसको मैंने ऐड करवा दिया सर्कुलर स्केल रीडिंग में, जो कि यहाँ पर है ज़ीरो पॉइंट टू थ्री। तो जब हम सेवन में ऐड करेंगे ज़ीरो पॉइंट टू थ्री को तो हमारे पास फाइनल टोटल रीडिंग आ जाएगी स्क्रू गेज की कितनी, सेवन पॉइंट टू थ्री मिलीमीटर। तो स्टूडेंट्स वीडियो के अंदर जितनी भी दो एक्टिविटीज़ थी, एक वर्नियर कैलिपर की और एक स्क्रू गेज की, दोनों के दोनों हमने देख ली। तो आज की इस वीडियो में हम इतना ही रखते हैं, फिर मिलेंगे, अल्लाह हाफिज़।